ठीक है, सेशन की समझ आ गई थी।
Yes.
Cookie, अब हम मैंने कहा ना इस तरह हम कुकी जो है वो हमारे रिकॉर्ड को सेव करता है। सेशन जो है उसके पास इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि वो हमारे रिकॉर्ड को सेव करे। सेशन के पास इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि वो हमारे रिकॉर्ड को सेव करे। कुकी क्या करता है, वो आपके जो भी एक्टिविटीज़ आप परफॉर्म करते हैं अपने वेबसाइट में वो उसको सेव करता जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक <clears throat> P H P tags लेंगे, ठीक है। इसको पहले सेव कर दे आप ज़ैम्प सर्वर में। यहाँ पर ज़ैम्प में आके एच टी डॉक्स में मैं इसको नाम देता हूँ cookie dot P H P, right. अब देखें, अब यहाँ पर जिस तरह हमने सेशन हमने लिया था ना कि डॉलर अंडरस्कोर सेशन हमने ग्लोबल वेरिएबल लिया था, सुपर ग्लोबल वेरिएबल, और उसके अंदर हमने वैल्यूज़ क्रिएट किए थे। यहाँ पर हम लिखेंगे सेट कुकी, सेट कुकी, ठीक है। और सेट कुकी के अंदर मैं अब इसको एक आ, नाम असाइन करूँगा, या सपोज मैं यहाँ पे ईमेल असाइन करता हूँ, ईमेल कॉमा लगा के कॉमा लगा के यहाँ पर आप मैं इस ईमेल को वैल्यू असाइन करता हूँ। Value let's say Haider at the rate Gmail dot com, let's say ये मेरा यूज़र नेम है, ठीक है। आ, मेरा जो लॉगिन सिस्टम होता है उसका मैंने यूज़र यूज़र नेम या ईमेल मैंने क्रिएट कर दिया यहाँ पर, और कॉमा लगा के मैं यहाँ पर इसको टाइम असाइन करूँगा, राइट, मतलब प्लस ट्वेंटी ट्वेंटी सेकेंड के लिए हम कुकी को क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आके ब्राउज़र में मैं इसको लिखता हूँ यहाँ पर let's say local host slash slash cookie dot P H P. मेरे पास यहाँ पर कुकी रन हो गई है। अब कुकी को किस तरह देखेंगे, जिस तरह सेशन को हमने कॉल किया था, व्यू किया था, सेम इन the case इसको भी हम उसी तरह देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक पेज बनाता हूँ, एक फाइल बनाता हूँ उसका पी एच पी का view dot P H P के नाम से, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ P H P dollar underscore cookie, क्या दिया था उसको नाम,
Hello.
Email. तो मैं यहाँ पे ईमेल को इको आउट करूँगा, इको। अब देखें कुकी को रन करता हूँ, यहाँ पर आके मैं व्यू को कॉल करता हूँ तो मेरे पास Haider at the rate Gmail dot com मेरी कुकी रन हो गई है, लेकिन ट्वेंटी सेकेंड के बाद हमारी कुकी यहाँ पर शो नहीं होगी। रिफ्रेश करता हूँ, अभी तक वो हमारा कुकी यहाँ पर शो हो रहा है। ट्वेंटी सेकेंड के बाद ये एक्सपायर हो जाएगी। ठीक है, अनडिफाइंड एरे की ईमेल, मतलब कि ये बता रहा है कि आपके पास ये वेरिएबल अवेलेबल नहीं है हमारे पास। तो इस तरीके से हम कुकीज़ को क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखें आ, इसको इसकी जो रिकॉर्ड है, लेट से मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं एक नया ब्राउज़र क्रिएट करता हूँ, नाम इसको दे दें कुकी लेट से। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ local host slash cookie dot P H P. हमारी कुकी जो है वो रन हो गई है। अब यहाँ पर आके मैं इसको व्यू करता हूँ, view dot P H P. Cookie हमारे पास शो हो रही है जो ईमेल हमने क्रिएट किया था। आप वहाँ पे जो भी क्रिएट करेंगे cookie dot P H P file में और उसको कॉल करेंगे व्यू में, तो वही आपको मतलब वही जो आप यूज़र नेम या पासवर्ड या जो भी आपने वहाँ पे कॉल किया हो, जो भी वैल्यू, वो आपको यहाँ पर शो होता जाएगा।
Yes.
ठीक है, अब इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये हमारे पास अब यहाँ पर शो नहीं हो रहा। मैं आता हूँ यहाँ पर सेटिंग में आता हूँ, सेटिंग में हम यहाँ पर सर्च करते हैं कुकी। ठीक है, कुकी में यहाँ पर आता हूँ और cookie and other site data, और यहाँ पर मैं see all cookies and site data पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, इसको आप रन करें cookie dot P H P and view dot P H P call करता हूँ। इसको यहाँ पे रिफ्रेश करें। ठीक है, लोकल होस्ट मतलब ऑफलाइन सर्वर हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। जो जिस तरह मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है पहले कि कुकी हमारे पास हिस्ट्री में हम इसको सेव कर सकते हैं, तो लोकल होस्ट पर क्लिक करता हूँ। हमारे कुकी का नाम क्या है, Email.
Email.
उसके बाद हमने ईमेल क्या दिया है, डोमेन क्या है, ऑफलाइन मतलब लोकल होस्ट, पाथ हमने नहीं दिया है, सेंड फॉर ये हमने नहीं किया हुआ। बाकी यहाँ पे आप देख लें क्रिएट और expire, Tuesday September twenty first को हमने इसको क्रिएट किया है, मतलब आज के डेट में टेन थर्टी फाइव पे हमने इसको क्रिएट कर दिया और टेन थर्टी फाइव मतलब बीस सेकंड के बाद ये एक्सपायर हो रहा है। देखिए सेकंड्स को देखें, twenty four and forty four, मतलब ट्वेंटी सेकंड में ये हमारे पास एक्सपायर हो रहा है, राइट। तो इस तरह हम इसको क्रिएट कर सकते हैं, अपने लॉगिन पेज में यूज़ कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम ये तो मैंने सिर्फ आपको बेसिक्स बता दिए हैं सेशन की और कुकीज़।
जब हम लॉगिन सिस्टम बनाएंगे तो फिर आपको इसकी मज़ीद जो है समझ आ जाएगी, जो भी कंफ्यूजन होगी फिर वहाँ पे आप इसको।